हेलो दोस्तों, आज की मेरी नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है बीटीएस वी कैसे किसान का बेटा सुपरस्टार बना। बीटीएस वी का बर्थडे दक्षिण कोरिया के एक छोटे से शहर में हुआ था। वी का छोटा भाई और बहन थी। वी ने सोचा कि वह किसान बनेगा क्योंकि उसका जन्म किसान पृष्ठभूमि में हुआ था। किसने सोचा होगा कि किसान परिवार का एक गरीब लड़का दुनिया भर में लाखों फैंस के साथ के पॉप स्टार बन जाएगा। बीटीएस सदस्य वी, जिन्हें किम ताएह्युंग के नाम से भी जाना जाता है, एक वैश्विक स्टार हैं और के पॉप की दुनिया में सबसे प्रभावशाली व्यक्तित्व में से एक हैं। लेकिन प्रसिद्धि और सफलता तक का उनका सफर आसान नहीं था। वी का जन्म 30 दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे को दक्षिण कोरिया के डेगू में हुआ था और उनका पालन पोषण ग्रामीण इलाके के एक छोटे से शहर में हुआ था। छोटी उम्र से ही उन्हें संगीत का शौक था और वह एक दिन एक सफल कलाकार बनने का सपना देखते थे। अपने इंटरव्यू में वी ने अक्सर इस बारे में खुलकर बात की है कि उनका जन्म और पालन पोषण एक गरीब परिवार में कैसे हुआ। उनके पिता एक किसान थे और इसलिए उनके माता-पिता परिवार को सम्मानजनक आजीविका देने में व्यस्त थे, इसलिए उनका पालन पोषण उनकी दादी ने किया था। के पॉप सनसनी ने यह भी खुलासा किया कि वह उनके बहुत करीब थे और इसलिए जब उनका निधन हुआ तो वह मंच पर भी अपने आंसू नहीं रोक सके। तेह्युंग के पिता और माँ ने उसे और उसकी बहन को अकेला छोड़ दिया। जब उसके पिता वापस आए, ताएह्युंग सात वर्ष के थे तो वह एक अच्छे परिवार की उम्मीद कर रहे थे। हालांकि जैसे ही उसने अपने पिता को गले लगाने की कोशिश की, उसके चेहरे पर एक जोरदार झटका लगा। वी ने स्टारडम की अपनी यात्रा 2011 में शुरू की जब उन्होंने दक्षिण कोरियाई मनोरंजन कंपनी बिग हिट एंटरटेनमेंट के लिए ऑडिशन दिया। उन्हें बीटीएस का सदस्य बनने के लिए चुना गया, जो एक नया के पॉप समूह था जो अभी शुरू ही हुआ था। वी ने बीटीएस के अन्य सदस्यों के साथ अपने कौशल को बेहतर बनाने और अपने डेब्यू की तैयारी के लिए वर्षों तक ट्रेनिंग का अभ्यास किया है। 2013 में बीटीएस ने एकल नो मोर ड्रीम के साथ अपनी शुरुआत की और जल्दी ही एक समर्पित और फैंस का दिल जीत लिया। इन वर्षों में समूह ने कई हिट गाने और एल्बम जारी किए हैं और यह दुनिया में सबसे लोकप्रिय और सफल के पॉप समूहों में से एक बन गया है। वी ने बीटीएस की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अपनी गहरी और इमोशनल आवाज, मंच पर उपस्थिति और नृत्य कौशल ने समूह की व्यापक अपील में योगदान दिया है। बीटीएस के साथ अपने काम के अलावा वी ने एक सफल एकल करियर भी बनाया है, कई एकल रिलीज किए हैं और अन्य कलाकारों के साथ सहयोग किया है। उन्होंने K drama Hwarang the poet warrior youth और film the most ordinary romance में अभिनय करते हुए अभिनय में भी कदम रखा है। वी का टैलेंट और कड़ी मेहनत को मान्यता नहीं मिली है। उन्होंने और बीटीएस ने कई पुरस्कार और फैंस के दिल जीते हैं, जिनमें कई एमटीवी वीडियो म्यूजिक अवार्ड्स और बिलबोर्ड म्यूजिक अवार्ड्स शामिल हैं। वी को कला और संस्कृति में उनके योगदान के लिए 2018 में दक्षिण कोरियाई सरकार से ऑर्डर ऑफ कल्चरल मेरिट प्राप्त करने के लिए भी मान्यता दी गई है। के पॉप स्टार को कला और साहित्य के प्रति उनके प्रेम के लिए जाना जाता है।
और वह अक्सर इन रुचियों को अपने संगीत और प्रदर्शन में शामिल करते हैं। उन्हें दान कार्य का भी शौक है और उन्होंने विभिन्न परोपकारी प्रयासों में भाग लिया है। दक्षिण कोरिया के एक छोटे से शहर से वैश्विक सुपरस्टार तक का वी का सफर वास्तव में उल्लेखनीय रहा है। उनकी प्रतिभा, कड़ी मेहनत और समर्पण ने दुनिया भर में लाखों फैंस को प्रेरित किया है और उन्होंने वफादार और भावुक प्रशंसकों का एक विशाल समूह बनाया है। वी का जन्मदिन न केवल बीटीएस प्रशंसकों के लिए बल्कि उनकी प्रतिभा और दयालुता से प्रभावित किसी भी व्यक्ति के लिए एक विशेष अवसर है। अपने अविश्वसनीय गायन और नृत्य कौशल से लेकर कला और दान के प्रति अपने जुनून तक, वी वास्तव में एक यूनिक टैलेंट के रूप में सामने आता है। एक छोटे से दक्षिण कोरियाई गांव से अंतर्राष्ट्रीय सुपरस्टारडम तक वी का उदय अद्भुत रहा है। दुनिया भर में लाखों लोग उनकी क्षमता, प्रयास से प्रेरित हुए हैं और आज के समय में वी के लाखों में फैंस हैं। लोग नहीं जानते कि उनके लिए ताएह्युंग एक दोस्त के साथ डेगू में बिग हिट एंटरटेनमेंट के ऑडिशन के लिए गया था। वी का स्वयं ऑडिशन देने का इरादा नहीं था और वह केवल अपने दोस्त का समर्थन करने के लिए वहां गया था, लेकिन बिग एंटरटेनमेंट के एक टीम सदस्य ने उसे देखा और उसे ऑडिशन के लिए प्रोत्साहित किया। अनुमति के लिए अपने पिता को बुलाने के बाद वी ने मौके पर ही ऑडिशन दिया और उस दिन डेगू से अगले दौर में पहुंचने वाले एकमात्र व्यक्ति बन गए। वह बीटीएस का सदस्य बन गया। दुर्भाग्य से कोई नहीं जानता कि ताएह्युंग का दोस्त कौन था, इसलिए हम नहीं जानते कि उसके साथ क्या हुआ था। हम केवल इतना जानते हैं कि वह ताएह्युंग का मित्र था और वह उस दिन डेगू में बिग हिट ऑडिशन पास करने में सक्षम नहीं था। हो सकता है कि उसने अन्य कंपनियों के लिए फिर से ऑडिशन दिया हो या उसने एक अलग करियर बनाया हो। उन्हें जिन जिमिन और जुंगकुक के साथ उस समूह के लिए चुना गया जो पहले केवल रैपर समूह बनने वाला था, जिसमें सुगा झोपे और आरएम शामिल थे। उसका रैपर बनना लगभग तय था, लेकिन वह ऐसा नहीं करना चाहता था। तो BTS army we की आज की वीडियो कैसे लगी, अपनी अपनी राय comment में जरूर से बताना।